नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका Reasoning Rishi Sir YouTube channel पे। मैं Reasoning ऋषि सर स्वागत करता हूं सभी का। दोस्तों, ये हमने सीरीज स्टार्ट की थी UPSC CSAT के REASONING के क्वेश्चन की, और 2023 से लेके और 2016 तक जो हैं वो सारे के सारे मैं कंप्लीट करा चुका हूं। आज मैं आपके सामने पेपर डिस्कस करूंगा ias का 2015 का पेपर है csat का। इसमें किस तरह के REASONING के एग्जाम्पल पूछे थे उन पर आज हम चर्चा करने वाले हैं। अगर आपने वीडियो अभी तक लाइक नहीं किया है तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, शेयर कर दीजिए। और Reasoning Rishi Sir नाम से हमारी एप्लीकेशन है जिसको आज ही डाउनलोड कर लीजिए। इसमें बहुत सारे वीडियोज मैंने आपके लिए फ्री दे रखे हैं, बहुत सारी ट्रिक दे रखी हैं, बहुत सारे पेपर इसमें डाउनलोड कर रखे हैं और नॉमिनल चार्जेज में जो कोर्स हैं UPSC CSAT का वो आपको मिलने वाला है। तो Reasoning Rishi Sir एप्लीकेशन को आज ही डाउनलोड करिएगा। चलिए बढ़ते हैं आगे। फर्स्ट नंबर का एग्जाम्पल है, यहां पर लिखा है बाहर व्यक्ति अपनी एक क्लब बना लेते हैं, बारह व्यक्ति, ओके ट्वेल्व, बारह व्यक्ति, बारह व्यक्ति अपना एक क्लब बना लेते हैं। महीने के एक बार पर्ची निकालकर उसमें से एक व्यक्ति सभी के लिए रात्रि भोज की मेजबानी करेगा। ठीक है भाई, तो बारह लोग हैं टोटल मिलाकर और पर्ची निकलेगी, वो सबको खाना खिलाएगा, सीधी बात। आगे गिराए कि एक वर्ष में किसी विशेष सदस्य को कितनी बार रात्रि भोज की मेजबानी करनी पड़ेगी। ओके, वर्ष में एक व्यक्ति को कितनी बार मेजबानी करनी पड़ेगी। ऑप्शन है वन जीरो थ्री और लास्ट में निर्धारित नहीं कर सकते। तो मेरी बात सुनो, कैलकुलेट नहीं कर सकते, तो यहाँ पर इसको कैलकुलेट नहीं कर सकते। क्यों? क्योंकि इसमें पूरी जानकारी नहीं है। जानकारी क्यों नहीं है? अगर इसमें यूं लिख देता कि जिस व्यक्ति ने खाना खिला दिया है, जैसे पर्ची में नंबर आए कोई व्यक्ति का, उसने खाना खिला दिया, वो दोबारा खाना नहीं खिलाएगा, उसकी पर्ची को फाड़ के फेंक दिया जाएगा, जो बचे हुए व्यक्ति हैं उनमें से ही खाना खिलाएगा, तो इसको हम सॉल्व कर सकते थे। पर अब ऐसी यहाँ पर कोई भी कंडीशन नहीं है। लगता है ऐसे कि भाई एक बार खाना खिलाएगा, बारह व्यक्ति हैं, महीने में बारह बारह महीने होते हैं एक साल में, तो एक बार व्यक्ति एक व्यक्ति एक खाना खिलाएगा, तो ऐसा कुछ निश्चित नहीं है, यहाँ पूरी जानकारी हमारे पास नहीं है। अगर हमसे ये कहता कि दोबारा से खाना जो जो खाना खिला दिया है जिसकी पर्ची में नंबर आया है वो दोबारा खाना नहीं खिलाएगा, तो फिर हम इसको सॉल्व कर सकते थे। तो सही आंसर आएगा डी ऑप्शन। ठीक है भाई, ये फर्स्ट नंबर का एग्जाम्पल था। बढ़ते हैं आगे। ये डायग्राम था, आकृतियों पे विचार करना है और क्वेश्चन मार्क की जगह कौन सी आकृति आएगी ये हमें पता करना है। इसकी खास बात क्या है वो देखते हैं एक बार।
यहाँ पर ये दोनों जो हैं वो एक साथ हैं, ये दोनों जो हैं वो एक साथ हैं, ठीक है, और यहाँ पर ये दोनों एक साथ हैं। अब जाहिर सी बात है जो भी डायग्राम बनेगा वो स्क्वायर वाला ही होगा और यहाँ ये डॉट आएगा। ये तो फाइनल हो गया है ना, क्योंकि इसमें स्क्वायर ये खाली है और फिर ये डॉट है और डॉट वाला दे रखा है तो वो स्क्वायर जो है, अच्छा डॉट वाला दे रखा है, डॉट वाला दे रखा है तो फिर तो खाली आएगा, क्योंकि एक बार डॉट है एक बार खाली है, ठीक है। तो यहाँ डॉट है तो यहाँ कौन सा आएगा, खाली आएगा, ये वाला आएगा। अब किस ऑप्शन में ये आकृति नहीं है, पहले तो उसको काट देते हैं हम। बी ऑप्शन में नहीं है, बी तो नहीं आ सकता, हो सकता है, हो सकता है, हो सकता है, चलो ठीक है। अब आगे हम बात करें, यहाँ पर खाली आएगा और इसमें ये डॉट जो है भरा हुआ है, तो ये डी ऑप्शन भी नहीं हो सकता, फाइनल है। अब ट्राइंगल को देखो, ट्राइंगल का मुंह ऊपर है फिर नीचे है, फिर मुंह ऊपर है फिर मुंह नीचे है। अब मुंह कहाँ आना चाहिए, ऊपर, इसमें मुंह नीचे है तो सी ऑप्शन नहीं आ सकता। तो सीरीज में देखा जाए तो ए ऑप्शन जो है इसका करेक्ट आंसर होगा। ए ऑप्शन को यहाँ रखने पर जो ये आपके फिगर सीरीज है ये सीरीज कंप्लीट हो जाएगी, ठीक है। ये 11 नंबर का एग्जाम्पल था। अगला एग्जाम्पल आंखों के सामने, यहाँ कर कह रहा है दिए गए आव्यूह पर विचार करिए और आप पे क्वेश्चन मार्क की जगह पर कौन सा अंक आने वाला है इसका हमें पता करना है। अब मेरी बात सुनो, यहाँ पर इन दोनों में आपस में कुछ ना कुछ रिलेशन है, उस रिलेशन को हमें पहचानना है, उस सीक्वेंस को हमें पहचानना है जिससे इसके आंसर आएंगे। तीन से छः कैसे आएगा, आठ से छप्पन कैसे आएगा, दस से नब्बे कैसे आएगा, ये पता करना है। तो यहाँ पर देखो मेरी बात सुनो, थ्री का स्क्वायर माइनस थ्री तो सिक्स आता है, एट का स्क्वायर माइनस एट से फिफ्टी सिक्स आएगा, टेन का स्क्वायर माइनस टेन से नाइन्टी आएगा, टू का स्क्वायर से माइनस टू से टू आएगा, और ऐसे ही यहाँ क्या रखें बेटा, फाइव रख लें, फाइव यहाँ रखें तो फाइव का स्क्वायर माइनस फाइव ट्वेंटी और आगे सही है ही। तो ऑप्शन को देखा जाए तो ए ऑप्शन जो है इसका करेक्ट आंसर होगा। यहाँ पर फाइव रखने पर इसके जो सीक्वेंस है वो पूरा हो जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट अगला एग्जाम्पल है, यहाँ पर लिखा है seven x twenty one thirty one forty three. X के स्थान पर क्या आएगा ये आपसे पूछ रहा है। यहाँ पर बेटा दस का अंतर है, यहाँ पर बारह का अंतर है, यहाँ पर आठ का होना चाहिए, ठीक है, और यहाँ पर कितने का होना चाहिए, छः का होना चाहिए। तो छः का अंतर करने के लिए सात और छः तेरह, तेरह और आठ इक्कीस, इक्कीस और ये सीरीज पूरी हो जाएगी। तो थर्टीन जो होगा वो उसका करेक्ट आंसर होगा, यानी x के स्थान पर थर्टीन लिखेंगे तो ये नंबर सीरीज जो है वो पूरी हो जाएगी। अंतर निकाला है, बहुत ही आसान एग्जाम्पल था, बारह का दस का आठ का छः का, तो तेरह आएगा।
यहाँ पर कह रहा है कि दी गई आकृति में विशिष्ट आकार वाले चार गत्ते के टुकड़े दिखाई दे गए हैं, इन चारों को मिलाकर कौन सी आकृति बनाई जा सकती है, ये प्रश्न आपसे पूछा गया है। इन चारों टुकड़ों को जोड़कर पहले तो ये देख लेते हैं कौन सी आकृति नहीं बनेगी, उसको हटा देते हैं। यहाँ पर देखो ये ये जो है ये रेक्टेंगल इस तरीके का तो है नहीं, ये तो बनेगी नहीं। इसमें रेक्टेंगल जो है इस तरीके से यहाँ बन रहा है तो एक आकृति अलग आएगी, तो ये भी नहीं बनेगी। ये भी रेक्टेंगल प्रॉपर नहीं है, तो कौन से ऑप्शन की आकृति बनेगी? डी। डी ऑप्शन की आकृति में सारे के सारे टुकड़े दिखाई दे रहे हैं। यहाँ पर मान लेता हूँ एक दो तीन चार, चार टुकड़े हैं और इसमें भी कितने हैं, एक दो, और इसको अगर ऊपर लें तो भाई तीन और इसको नीचे लें तो भाई अपन चार। तो डी ऑप्शन की आकृति जो है वो परफेक्ट है, वो आकृति बनाई जा सकती है। ठीक है, बढ़ते हैं आगे। ये 17 नंबर का एग्जाम्पल है। कह रहा है समूह में ए बी सी डी चार व्यक्ति हैं, दो विवाहित जोड़े के रूप में दोनों स्त्रियां अपने पति से लंबाई में छोटी हैं। चार व्यक्ति हैं और दो विवाहित जोड़े हैं, शर्त यह है कि पत्नियां जो हैं वो पति से लंबाई में छोटी हैं। ठीक है, ए की लंबाई चारों में सबसे अधिक है। लो बेटा सबसे पहले तो आएगा ए, ए की लंबाई चारों में सबसे अधिक है और ये पुरुष होगा क्योंकि महिलाओं की लंबाई छोटी है, पुरुषों की लंबाई महिलाओं से अधिक है, तो जाहिर सी बात है स्टार्टिंग में जो दोनों आएंगे वो पुरुष होंगे, आखिरी में जो दोनों आएंगी वो महिलाएं होंगी। ये फाइनल है। सी की लंबाई बी से अधिक है, सी की लंबाई बी से अधिक है और डी बी का भाई है, डी बी का भाई है, भाई है तो मेल है, मेल को तो आगे होना चाहिए, डी बी का भाई है, तो ये तो क्रम बन गया बेटा। अब विवाहित जोड़े दो बनाने, डी और बी का जोड़ा बन नहीं सकता है, डी और बी का जोड़ा बन नहीं सकता है, तो एक काम करो इसका जोड़ा इसके साथ बना दो और इसका जोड़ा इसके साथ बना दो, जिसमें से ये मेल हैं, ये दोनों क्या हो गई, फीमेल हो गई। ठीक है, लिखी हुई जो बात है वो सारी की सारी कंप्लीट हमारी हो गई है। आपसे पूछा क्या है, आपसे कह रहा है कि बेटा इस संदर्भ में कौन सा सही नहीं है, सही नहीं ढूंढना है, सही नहीं है, नॉट करेक्ट ढूंढना है। पहला कह रहा है चारों व्यक्तियों में पारिवारिक संबंध हैं, बिल्कुल संबंध हैं, ये बात तो सही है और हमें सही नहीं ढूंढना, गलत ढूंढना है, इसलिए ए ऑप्शन गलत है। इन चारों में बी की लंबाई सबसे कम है, बी की लंबाई सबसे कम है, ये बात सही दिखाई दे रही है और हमें सही नहीं ढूंढना, गलत ढूंढना है, इसलिए बी ऑप्शन गलत है। सी की लंबाई डी से अधिक है, सी की लंबाई डी से अधिक है, ये बात गलत है और जो गलत होगा वही आंसर होगा सी। ए बी का पति है, ए बी का पति है, ये बात सही है और सही ढूंढना नहीं था, हमको गलत ढूंढना था, नॉट करेक्ट आपसे पूछा था, इसलिए आंसर आएगा ये। ठीक है भाई, बढ़ते हैं आगे। अगला एग्जाम्पल है आपके सामने, पूरी क्लास एक बार पढ़िए क्या लिखा है। इस तरह के जो एग्जाम्पल हैं ये लॉजिकल REASONING से रिलेटेड हैं। आपसे कह रहा है कि एक आदमी परिवार में एक पत्नी, एक आदमी के परिवार में ठीक है, आदमी के परिवार में उसकी पत्नी, दो पुत्र हैं और दो पुत्रियां हैं। ठीक है, पुत्रियों को एक भोज पर आमंत्रित किया गया है। पुत्रियों को। परिवार के पुरुष सदस्य पिकनिक पर बाहर चले गए, पुरुष पिकनिक पर गए। उस आदमी का पिता अपने काम से वापस नहीं लौटा। आदमी का जो पिता था वो काम से वापस ही नहीं आया है। तो ये तो गए पिकनिक पे, पुत्रियों को आमंत्रित किया है भोजन के लिए, है ना। तो केवल एक, अब आपसे पूछ रहा है कि इसमें कथन पर विचार करते हुए कौन सी बात सही है। केवल उस आदमी की पत्नी ही घर पर रह गई है, यह संभावना है कि उस आदमी की पत्नी ही घर पर रह गई थी। अब देखो, केवल उस आदमी की ही पत्नी घर पे रह गई थी, ये हंड्रेड परसेंट बात लिखी हुई है। और जबकि यहाँ पर आदमी का जो पिता था इसके बारे में कोई भी जानकारी नहीं दे रखा है, हो सकता है वो घर पे आ गया हो। तो पहली वाली जो बात है ना वो तो हंड्रेड परसेंट सही नहीं है, इसलिए इसको गलत कर रहे हैं। हाँ, संभावना हो सकती है, अभी बी ऑप्शन जो है गलत नहीं है। सी, यह संभावना है कि उस आदमी की पत्नी ही घर पर रह गई थी, बी ऑप्शन ठीक है। घर पर कोई भी नहीं रह गया था, नहीं, ये बात तो गलत है, कहीं भी ऐसा नहीं लिखा है कि घर पर कोई नहीं था, ये बात गलत हो जाएगी। घर पर एक से अधिक व्यक्ति रह गए थे, ये भी क्लियर नहीं है। वो पिता आ जाएगा तो एक से अधिक होंगे, नहीं आएगा तो माता ही रहेगी घर पे, यानी उस आदमी की पत्नी रहेगी। तो यहाँ चारों ऑप्शन को पढ़ने पे विचार करें तो बी ऑप्शन जो है इसका करेक्ट आंसर माना जाएगा कि यह संभावना है कि उस आदमी की पत्नी घर पे रह गई थी। ठीक है, ऐसे होगा ये। चलिए अगला एग्जाम्पल है, पूरी क्लास पढ़िए क्या कह रहा है। और आपसे ये राधा गीता के द्वारा कही हुई बात है और ये राधा के द्वारा कही हुई बात है, इन दोनों बातों पे विचार करना है और करेक्ट आंसर जो है वो आपको देके बताना है। जिन्होंने अभी तक वीडियो लाइक नहीं किया है वो वीडियो को अभी लाइक कर दीजिए और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर दीजिए। पढ़ो पूरी क्लास क्या लिखा है। यहाँ पर गीता कह रही है, जब से नरेश ने ध्यान मेडिटेशन प्रारंभ किया है वह अधिक वह अधिक अच्छा बॉक्सर बन गया। मेडिटेशन के कारण गीता कह रही है अच्छा बॉक्सर बन गया। मेडिटेशन जो है वो ध्यान को केंद्रित करने के लिए होता है, मन को कंट्रोल करने के लिए होता है, पर ये बात जो है वो राधा के द्वारा कही हुई जा रही है, राधा के द्वारा जो है ये बात कही गई है।
अगला है राधा, नहीं गीता के द्वारा कही हुई बात है। राधा कह रही है असंभव है किसी बॉक्सर का सबसे महत्वपूर्ण गुण उसकी आक्रामकता है। मतलब यह बात गलत है, यह बात गलत है कि किसी बॉक्सर का सबसे महत्वपूर्ण गुण उसकी आक्रामकता है। मतलब ये कहना ये चाहती है एग्रेसिवनेस जो है, आक्रामकता जो है किसी बॉक्सर का सबसे महत्वपूर्ण गुण है, यह राधा के द्वारा असंभव है, ये गलत बात है राधा के द्वारा। अब प्रश्न में कह रहा है राधा का कथन, यानी इस बात को ध्यान रखना है, राधा का कथन उसके उस विश्वास को प्रतिबिंबित करता है। कौन से विश्वास को प्रतिबिंबित करता है? मतलब गीता की बात नहीं देखनी है, राधा की बात देखनी है। राधा कह रहा है, राधा कह रही है कि ये बात गलत है कि किसी भी आक्रामकता किसी भी आ, मतलब बॉक्सर के लिए उसका महत्वपूर्ण गुण है, ये बात असंभव है, ऐसे कह रही है। पहला, ध्यान की प्रवृत्ति किसी व्यक्ति को कम आक्रामक बनाने की होती है, कम आक्रामक बनाने की होती है, हाँ हो सकता है ये। सेकंड, ध्यान करने वाली व्यक्ति पर ध्यान का नगण्य प्रभाव पड़ता है और कुछ भी प्रभाव नहीं पड़ता। अरे ये तो बात गलत है। बी ऑप्शन तो फाइनल है, गलत होगा, ठीक है। सी को भी पढ़ लेता हूँ। नरेश पहले खराब बॉक्सर था क्योंकि वह पर्याप्त आक्रामक नहीं था, पर्याप्त आक्रामक नहीं था, ऐसा कुछ क्लियर नहीं है कि वो खराब था, गलत है। नरेश ने बॉक्सर होने के कारण ध्यान आरंभ ही नहीं किया होता, ये बात भी गलत है। तो यहाँ पर अगर देखा जाए तो ज़्यादा सही जो है वो कौन सा यहाँ पर निष्कर्ष निकल के आ रहा है? यहाँ पर कह रहा है किसी भी व्यक्ति को कम आक्रामक बनाने की होती है ध्यान की प्रवृत्ति। तो यहाँ पर जो सही आंसर होगा वो कौन सा ऑप्शन होगा? ए ऑप्शन होगा, राधा के कथन को देखते हुए। बढ़ते हैं आगे, नेक्स्ट एग्जाम्पल आपके सामने है और इसको पढ़िए और ज़्यादा सही आपको देखना है कौन सा होगा। ये भी आपके लॉजिकल REASONING से ही है, लॉजिकल REASONING के बहुत एग्जाम्पल पूछे थे 15 में। ये कह रहा है कि सभी अच्छे खिलाड़ी जीतना चाहते हैं, जितने भी अच्छे खिलाड़ी हैं वो जीतना चाहते हैं, ठीक है। और जो खिलाड़ी जीतना चाहते हैं वे सभी संतुलित भोजन करते हैं, जो भी जीतना चाहते हैं वो संतुलित भोजन करते हैं और सभी अच्छे खिलाड़ी जीतना चाहते हैं, ठीक है। अतएव वे खिलाड़ी जो संतुलित भोजन नहीं करते वे खराब खिलाड़ी है, ऐसा कह रहा है ये बात कि संतुलित भोजन जो नहीं करते हैं वो कैसे खिलाड़ी हैं, खराब खिलाड़ी हैं। तो आपसे पूछी गई है बात इसमें, कि इस कथन के सर्वोत्तम निष्कर्ष यह निकलता है। जो कथन लिखा है इससे सर्वोत्तम निष्कर्ष इन चारों में से कौन सा निकलता है वो मुझे पता करना है। तो यहाँ पर अगर हम बात करें, पहला, कोई खराब खिलाड़ी जीतना नहीं चाहता, कोई खराब खिलाड़ी जीतना नहीं चाहता, गलत, जीतना तो बेटा सब चाहते हैं। तो ये बात जो है कथन को देखकर ये पहली बात तो गलत है, फाइनल है, ठीक है। सेकंड, कोई भी खिलाड़ी जो संतुलित भोजन नहीं करता है अच्छा खिलाड़ी नहीं है, बिल्कुल कथन के अनुसार कह रहा है खराब खराब खिलाड़ी है, तो ये बात कथन को देखते हुए निष्कर्ष सही है। सेकंड, प्रत्येक खिलाड़ी जो संतुलित भोजन करता है वह अच्छा खिलाड़ी है। सभी अच्छे खिलाड़ी जीतना चाहते हैं और जो जीतना चाहते हैं वे सभी संतुलित भोजन करते हैं, अतएव वे सभी खिलाड़ी जो संतुलित भोजन करते हैं वो संतुलित भोजन नहीं करते, खराब खिलाड़ी हैं। प्रत्येक खिलाड़ी जो संतुलित भोजन करता है वह अच्छा खिलाड़ी है, जरूरी नहीं है भाई, हाँ अच्छा हो सकता है पर जरूरी नहीं है कि अच्छा खिलाड़ी ही है। तो इसकी स्थिति क्लियर नहीं हो रही है सी की। डी ऑप्शन, सभी खिलाड़ी जो जीतना चाहते हैं वे अच्छे खिलाड़ी हैं, नहीं, ऐसा भी कुछ क्लियर नहीं है ऊपर। तो सही ऑप्शन कथन को देखकर अगर मैं कहूँ इन इन चारों में से ज़्यादा सही, सबसे सही आंसर जो है वो कौन सा है, बी, कि खिलाड़ी जो संतुलित भोजन नहीं करता है अच्छा खिलाड़ी नहीं है, क्योंकि कह रहा है कि जो संतुलित भोजन नहीं करते वो कैसे खिलाड़ी हैं, खराब खिलाड़ी हैं। तो सही ऑप्शन कौन सा आएगा, बी आएगा। बढ़ते हैं नेक्स्ट एग्जाम्पल की तरफ। अगला एग्जाम्पल ये है, ये कह रहा है ए बी से कम तेज दौड़ता है, ए जो है बी से कम तेज दौड़ता है, बी सी के बराबर चाल से, बी सी के बराबर चाल से, लेकिन उससे अधिक तेज नहीं, ठीक है, बराबर चाल से लेकिन तेज नहीं। ए की तुलना में सी कैसे दौड़ता है, ए की तुलना में सी कैसे दौड़ता है, तेज दौड़ता है यार, क्योंकि ये तेज दौड़ रहा है इसके बराबर है। तो ए से धीमा दौड़ता है, नहीं। ए से तेज दौड़ता है, हाँ। ए के बराबर नहीं। निर्धारित करने के लिए दी गए आंकड़े अपर्याप्त हैं। सही आंसर आएगा बी ऑप्शन, ठीक है भाई, सही आंसर जो आएगा वो कौन सा आएगा, बी ऑप्शन आएगा। पूरी क्लास देख लीजिए। तो बढ़ते हैं दोस्तों नेक्स्ट एग्जाम्पल की तरफ। क्या कह रहा है देखो, यहाँ कह रहा है कि भिंडी बंद गोभी से अधिक स्वादिष्ट होती है। भिंडी जो है बंद गोभी से अधिक स्वादिष्ट होती है। फूल गोभी भिंडी से अधिक स्वादिष्ट होती है। फूल गोभी जो है वो भिंडी से अधिक स्वादिष्ट होती है। बंद गोभी मटर से अधिक स्वादिष्ट होती है।
मटर से अधिक स्वादिष्ट होती है। इन कथनों से कौन सा निष्कर्ष निकल सकता है? मटर उतना ही स्वादिष्ट हो, होता है जितना कि भिंडी होती है? नहीं। मटर उतना ही स्वादिष्ट होता है जितना कि फूलगोभी और भिंडी है? नहीं। इन चारों सब्जियों में से बंद गोभी सबसे कम स्वादिष्ट होती है? नहीं। और फूल गोभी बंद गोभी से अधिक स्वादिष्ट है, फूल गोभी बंद गोभी से अधिक स्वादिष्ट है। हाँ, यहाँ पर निष्कर्ष जो लगाया जा सकता है वो डी ऑप्शन लगाया जा सकता है। तो सबसे बेहतरीन जो आंसर है, ऑप्शन है, वो कौन सा है? डी ऑप्शन है। फूल गोभी बंद गोभी से अधिक स्वादिष्ट होती है। डायग्राम को देखकर ये बात सही है। ये थर्टी टू नंबर का एग्जाम्पल था। बढ़ते हैं आगे। आगे आपसे कह रहा है कि शाहिद और रोहित एक ही स्थान से विपरीत दिशाओं में चलना प्रारंभ करते हैं। प्रत्येक एक किलोमीटर के बाद शाहिद हमेशा बाएं मुड़ता है और रोहित हमेशा दाएं मुड़ता है। ठीक है, यहां से चलाऊं और एक दूसरे से विपरीत दिशा में चल रहे हैं, एक एक किलोमीटर चल गए। तो आपसे कह रहा है कि पहला शाहिद हमेशा बाएं मुड़ता है, रोहित हमेशा दाएं मुड़ता है। शाहिद बाएं एक और फिर बाएं एक, फिर बाएं एक, और शाहिद जो है वो दाएं मुड़ता है। शाहिद जो है वो आपसे कह रहा है कि शाहिद बाएं मुड़ता है, रोहित हमेशा दाएं मुड़ता है। रोहित इधर गया और इधर का जो राइट है वो ऊपर होगा, एक और राइट, ठीक है। तो बेटा इसकी ज़रूरत ही नहीं पड़ेगी। मिलने की अगर बात करूं तो कहाँ मिलेंगे ये? एक एक और एक, एक एक और एक मिल जाएंगे ना ये। तो आपसे कह रहा है कि उन दोनों के बीच में दो किलोमीटर चलने के बाद दूरी चार किलोमीटर होगी। दो किलोमीटर चलने के बाद दूरी चार किलोमीटर होगी नहीं। पहला, वे प्रत्येक तीन किलोमीटर चल लेने के बाद मिलते हैं। एक दो तीन मिल जाएंगे, एक दो तीन मिल जाएंगे, ये करेक्ट है। वे प्रत्येक चार किलोमीटर चलने के बाद पहली बार मिलते हैं, नहीं। वे फिर कभी मिले बिना ही चलते रहेंगे, नहीं। तो यहाँ पर करेक्ट आंसर आएगा बी ऑप्शन, हर तीन किलोमीटर के बाद वो मिल जाएंगे। कैसे? एक इधर जा रहा है, एक इधर जा रहा है। ये शाहिद जो है अपने लेफ्ट ही मुड़ता है हमेशा, इधर गया पहला लेफ्ट, दूसरा लेफ्ट, ठीक है। और ये ये जो है वो अपने राइट मुड़ता है, दूसरा जो है ये पहला और ये दूसरा। पहले स्टार्टिंग में दूरी एक है, हर बार एक किलोमीटर चलते ही चलते हैं। तो यहाँ पर जो करेक्ट आंसर आएगा वो आएगा वो प्रत्येक तीन किलोमीटर के बाद में वापस से मिल जाएंगे। ये इसका सही आंसर है। हाँ भाई, ये एग्जाम्पल है, थर्टी सिक्स नंबर का एग्जाम्पल है। इसको एक बार सॉल्व करते हैं। क्या कह रहा है देखो, यहाँ पर कह रहा है एक परीक्षा में शामिल 130 विद्यार्थियों में से बासठ अंग्रेजी में अनुत्तीर्ण हुए हैं।
अंग्रेजी में अनुत्तीर्ण जो हुए हैं बासठ हुए हैं और गणित में जो अनुत्तीर्ण हुए हैं वो कितने हुए हैं? फिफ्टी टू। जबकि दोनों में अनुत्तीर्ण जो हुए हैं वो कितने हुए हैं बेटा? चौबीस हुए हैं। अंतिम रूप से उत्तीर्ण होने वाले विद्यार्थियों की संख्या पूछ रहा है कि अंतिम रूप से उत्तीर्ण जो है हुए हैं वो कितने हुए हैं, ये आपसे पूछा गया है। ठीक है, तो यहाँ पर देखो अंग्रेजी में अनुत्तीर्ण बासठ थे, गणित में थे बावन, दोनों का टोटल कर दीजिए, कितना आ रहा है? फोर और इलेवन, वन हंड्रेड फोर्टीन। ठीक है, कॉमन जो थे उनको माइनस कर लीजिए, कॉमन को माइनस कर लेंगे तो यहाँ पर आएगा बेटा <clears throat> नाइन्टी। और परीक्षा में विद्यार्थी कितने शामिल थे? एक सौ तीस थे। अनुत्तीर्ण होने वाले नब्बे आ चुके हैं, एक सौ तीस विद्यार्थी थे, तो उत्तीर्ण होने वाले विद्यार्थियों की जो संख्या आएगी वो कितनी आएगी बेटा? चालीस आएगी। करेक्ट आंसर जो आएगा वो कौन सा ऑप्शन आएगा? ए ऑप्शन आएगा। पूरी क्लास देख लीजिए एक बार, इस तरीके से सॉल्व हुआ है, इस तरीके से सॉल्व होगा। ठीक है, ये थर्टी सिक्स नंबर का एग्जाम्पल था। अब बढ़ते हैं हम अगले एग्जाम्पल की तरफ। अगला एग्जाम्पल जो है वो हमारे सामने आ रहा है, ये थर्टी सेवन है। क्या कह रहा है थर्टी सेवन? सुनो, आपसे कह रहा है कि किसी बस में यात्रा करने वाले व्यक्तियों के समूह में छह व्यक्ति तमिल बोल सकते हैं, पंद्रह व्यक्ति हिंदी बोल सकते हैं, छह गुजराती बोल सकते हैं। तीन गोले हैं इसके अंदर। तो पूरी क्लास देखिए, सॉल्व करते हैं इसको, दोबारा से बना देता हूँ। ठीक है, ये तो तमिल, ये मराठी, ये गुजराती। आपसे कह रहा है कि पंद्रह व्यक्ति हिंदी, अच्छा तमिल, गुजराती और हिंदी, मराठी नहीं है, हिंदी है, कोई बात नहीं, यहाँ हिंदी लिख देते हैं। ठीक है, पंद्रह व्यक्ति हिंदी बोल सकते हैं, यहाँ तो मैंने पंद्रह लिख दिए, छः व्यक्ति तमिल बोल सकते हैं और छः व्यक्ति गुजराती बोल सकते हैं। आगे लिखा है उस समूह में कोई भी व्यक्ति अन्य भाषा नहीं बोल सकता, ये शर्त है। ठीक है, दो व्यक्ति केवल दो भाषाएं बोल सकते हैं। अब बेटा दो भाषाओं का नाम नहीं लिखा, वो दो भाषाएं हिंदी गुजराती हो सकती हैं, तमिल गुजराती हो सकती हैं, तमिल हिंदी हो सकती है, कुछ भी हो सकती है। तो इन तीनों जगह में से किसी एक जगह आप दो को रख दीजिए। मैं एक काम करता हूँ, मैं दो को यहाँ लिख रहा हूँ, आप यहाँ लिख देना, यहाँ लिख देना, आंसर पे कोई फर्क नहीं पड़ने वाला है। आगे लिखा है एक व्यक्ति तीनों भाषाएं बोल सकता है, एक व्यक्ति तीनों भाषाएं बोल सकता है। अब सबसे पहले केवल गुजराती निकालना है तो कॉमन गुजराती में तीन आ रहे हैं, छः में से तीन गए तो तीन। केवल तमिल निकालना है, छः में से एक गए तो पाँच। केवल हिंदी निकालना है, पंद्रह में से तीन गए तो बारह। सही है। अब आपसे पूछ रहा है कुल कितने व्यक्ति हैं, अंदर अंदर का टोटल ही कुल व्यक्ति आएंगे, पाँच बारह दो एक तीन, सभी का टोटल करूं तो कुल व्यक्ति कितने आएंगे बेटा, तेईस आएंगे, यानी ट्वेंटी थ्री जो है इसका करेक्ट आंसर होने वाला है। इस तरीके से होगा। पूरी क्लास एक बार देख लीजिए। बढ़ते हैं नेक्स्ट एग्जाम्पल की तरफ। एक बार पढ़ लीजिए क्या लिखा है, फिर हम सॉल्व करेंगे इसको भी। फटाफट पढ़ो। हाँ जी, यहाँ पर क्या लिखा है देखो, यहाँ पर कह रहा है किसी पार्किंग क्षेत्र में सभी कारों चार पहिया वाली हैं और स्कूटर जो है वो दो पहिया वाले हैं। ये तो वैसे ही पता है तुमको ये बात तो है ना। फिर कह रहा है कि पहियों की कुल संख्या पार्क किए गए वाहनों की कुल संख्या के दुगने से, किए गए पार्क किए गए दुगने से और कितनी ज़्यादा है, सौ ज़्यादा है। पार्क की गई कारों की संख्या कितनी है ये पूछ रहा है। तो ठीक है, एक तो कार है बेटा, कार के पहिए चार होते हैं, एक स्कूटर है, स्कूटर के पहिए दो होते हैं। कह रहा है पहियों की कुल संख्या, ये पहिए हैं बेटा हमारे पास, पहियों की कुल संख्या पार्क किए गए, पार्क क्या क्या है, पार्किंग में कार हैं, स्कूटर हैं, इसके दुगने से कितने ज़्यादा हैं बेटा, सौ ज़्यादा हैं, सौ ज़्यादा हैं। सॉल्व कर सकते हैं क्या? बिल्कुल ट्राई करते हैं। Four C two S, two C two S plus hundred, ठीक है। अब टू एस से टू एस कंप्लीट हो गया, four C minus two C बराबर हंड्रेड और टू सी बराबर हंड्रेड, तो कार बराबर फिफ्टी। अरे बहुत आसान था ये तो, आपसे तो पूछ रहा था कारों की संख्या कितनी है, तो कारों की संख्या कितनी है बेटा, पचास है, यानी सी ऑप्शन जो है इसका करेक्ट आंसर होने वाला है। जिन्होंने अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया है वो वीडियो को लाइक कर दीजिए, जिससे ये वीडियो आगे आने वाले एग्जाम के लिए भी आप तक पहुंचते रहेंगे। और Reasoning Rishi Sir नाम से हमारी जो एप्लीकेशन है उसको आज ही डाउनलोड कर लीजिए, क्योंकि आपको बहुत फ़ायदा उस एप्लीकेशन से मिलने वाला है। ठीक है, आगे बढ़ रहे हैं तो बढ़ते हैं दोस्तों नेक्स्ट एग्जाम्पल की तरफ। अगला एग्जाम्पल भी लॉजिकल REASONING से था। क्या कह रहा है देखो, यहाँ कह रहा है स्वतंत्रता में मेरा आशय यह ऐसा वातावरण इच्छुक रूप से बनाए रखने से है जिसमें सभी मनुष्य को अपने सर्वश्रेष्ठ रूप से होने का अवसर मिले, मतलब सर्वश्रेष्ठ होने का अवसर मिले, स्वतंत्रता से इसका आश्रय ये है। ठीक है, अब इससे आपसे पूछ रहा है कि उपयुक्त कथन में से निहित दृष्टिकोण कौन सा व्यक्त करता है। पहला, स्वतंत्रता मानवीय कार्यकलाप पर नियंत्रण का अभाव है। नहीं, ये तो बात गलत है, ऐसा कहीं लिखा नहीं है कि नियंत्रण का अभाव है। स्वतंत्रता वह है जिसे निष्पादित करने के लिए लोगों को विधि की अनुज्ञा प्राप्त है, विधि की अनुज्ञा प्राप्त है, इसके बारे में भी कोई जानकारी नहीं है, तो ये भी सही नहीं है। स्वतंत्रता मनचाहे कार्य को करने का सामर्थ्य है, मनचाहे कार्य से मतलब कुछ भी थोड़ा ना कर सकते हैं, नहीं, ये बात भी गलत है। स्वतंत्रता मान मानव व्यक्तियों के समृद्धि के लिए आवश्यक दशाओं को बनाए रखना है, बिल्कुल कथन को देखकर जो बात सही है वो किस ऑप्शन पे सही है, डी ऑप्शन पे सही है। तो यहाँ पर लिखा है स्वतंत्रता मानव व्यक्ति की समृद्धि के लिए आवश्यक दशाओं को बनाए रखना है, क्योंकि इसमें लिखा है मनुष्य को अपने सर्वश्रेष्ठ रूप से होने का अवसर मिले, तो यहाँ पर करेक्ट आंसर जो आएगा वो कौन सा ऑप्शन आएगा, डी ऑप्शन आएगा। बढ़ते हैं आगे, अगला एग्जाम्पल है 51। क्या कह रहा है देखो, सिर्फ पत्रिका एक्स पढ़ने वाले व्यक्तियों की संख्या पत्रिका वाई पढ़ने वाले व्यक्तियों की संख्या के तीन गुनी है, तो थ्री एक्स बराबर वाई, सही है कथन के अनुसार। सिर्फ वाई पढ़ने वाले व्यक्तियों की संख्या पत्रिका एक्स पढ़ने वाले व्यक्तियों की संख्या की तीन गुनी है, वाई पढ़ने वालों की संख्या सिर्फ पत्रिका एक्स पढ़ने वाले व्यक्तियों की संख्या पत्रिका वाई पढ़ने वाले, सिर्फ नहीं लिखा है इसमें, मतलब ये एक्स पत्रिका ही पढ़ सकते हैं, सिर्फ एक्स पत्रिका पढ़ने वाले वाई जितने पढ़ेंगे उन व्यक्तियों की तीन गुना है। ठीक है, सिर्फ वाई पत्रिका पढ़ने वाले जो हैं वो व्यक्तियों की संख्या पत्रिका जो एक्स पढ़ रहे हैं, सिर्फ नहीं है और भी हैं इसमें, एक्स पढ़ने वाले व्यक्तियों की तीन गुना है, तो तीन गुना है, बात तो वही आ गई है। ठीक है, आगे लिखा है तब निम्नलिखित में से कौन से निष्कर्ष निकाले जा सकते हैं। पहला, दोनों पत्रिकाएं पढ़ने वाले व्यक्तियों की संख्या सिर्फ एक्स पत्रिका पढ़ने वाले व्यक्तियों की संख्या की दुगनी है। कहीं भी ऐसा क्लियर हो रहा है क्या इसमें? नहीं, पहली बात तो क्लियर नहीं हो रही है। उन व्यक्तियों की कुल संख्या जो या तो या तो कोई एक पत्रिका पढ़ते हैं या दोनों पत्रिकाएं पढ़ते हैं, दोनों पत्रिकाएं पढ़ने वाले व्यक्तियों की संख्या की दुगनी है। ये भी क्लियर नहीं है भाई, इसमें स्थिति क्लियर नहीं है तो सॉल्व कहाँ से होगा, ये सॉल्व नहीं हो सकता। तो नाइदर फर्स्ट नॉर सेकंड, ना तो फर्स्ट ना ही सेकंड जो है इसका करेक्ट आंसर होगा। ठीक है, बढ़ते हैं आगे। ये एग्जाम्पल है और इसकी अगर बात करें तो यहाँ पर कह रहा है कुछ व्यक्ति महान होते हैं, कुछ व्यक्ति महान होते हैं। अच्छा 54 रह गया। इसमें देखते हैं, ये कह रहा है एक घन की छह विभिन्न फलकों पर प्रत्येक भिन्न भिन्न रंग वी आई बी जी वाई और ओ रंगा गया है, निम्नलिखित सूचना दी गई है। अच्छा, एक घन बनाना है, घन में ये सारे के सारे रंग हमको रखने हैं, तो ठीक है एक घन बना देते हैं। ये घन बना दिया मैंने, ठीक है भाई, तो ये घन बना दिया है। अब क्या कह रहा है, पहली लाइन क्या है, वाई और बी के संलग्न फलक पर है। संलग्न का मतलब होता है एडजेसेंट, मतलब पड़ोसी। वाई जो है ओ और बी के संलग्न सतह पर है, तो ओ ये रहा, बी ये रहा, वाई ये रहा, संलग्न सतह पर है। आगे लिखा है आई जी और वाई संलग्न फलक पर है, आई और जी। अब वाई की संलग्न सतह एक तो पीछे वाली सतह है और एक इधर वाली सतह है, तो यहाँ पर आई जी में से कुछ भी हो सकता है और यहाँ आई जी में से भी कुछ भी हो सकता है, मतलब दोनों अपनी जगह बदल सकते हैं, कहना ये चाहता हूँ। ठीक है, अब आगे कह रहा है, देख लेते हैं अभी अगली लाइन में क्या लिखा है, बी वाई और जी की संलग्न सतह पर है, बी जो है वाई और जी की संलग्न सतह पर है, तो बेटा यहाँ पर जो है वो आई तो नहीं आएगा, जी आएगा, और जब यहाँ जी आएगा तो यहाँ कौन आएगा, आई आएगा। एक काम करते हैं, इनकी स्थिति क्लियर कर देते हैं। यहाँ तो कह रहा है कि जी आएगा और यहाँ क्लियर हो गया है बेटा कौन आएगा, आई आएगा। ठीक है, ओ बी और बी की संलग्न सतह पर है, संलग्न सतह पर कौन है, वी है, नीचे वाली फलक पर वी है। ठीक है, अब आगे पूछ रहा है रंग ओ से रंग फलक के प्रतिमुख फलक पर कौन सा रंग होगा, ओ के अपोजिट पूछ रहा है, तो ओ के अपोजिट जो आएगा वो कौन सा फलक आएगा बेटा, जी आएगा। करेक्ट आंसर यहाँ पर जो देके आएंगे वो सी ऑप्शन होगा। पूरी क्लास देख लीजिए, ये डायग्राम बन चुका है इसका, 54 नंबर है। बढ़ते हैं आगे, 55 नंबर की बात करें, 55 में क्या कह रहा है, 55 में कह रहा है कुछ व्यक्ति महान होते हैं, कुछ व्यक्ति महान होते हैं।
फिर कह रहा है कुछ व्यक्ति बुद्धिमान होते हैं, कुछ व्यक्ति बुद्धिमान होते हैं। इसका डायग्राम ऐसे भी बन सकता है बेटा, स्थिति क्लियर नहीं है। व्यक्ति महान बुद्धिमान, ठीक है। पहला फर्स्ट, व्यक्ति या तो महान होते हैं या बुद्धिमान होते हैं। व्यक्ति या तो महान होते हैं या बुद्धिमान होते हैं, क्लियर नहीं है भाई। सेकंड, कुछ व्यक्ति ना तो महान होते हैं ना बुद्धिमान होते हैं, इसमें भी डायग्राम में क्लियर नहीं है। जब किसी के बारे में हंड्रेड परसेंट ना पता हो तो वो कथन कभी भी सही नहीं माना जाएगा, उसे क्या मानना है, गलत। तो यहाँ पर ना तो फर्स्ट ना ही सेकंड, कोई भी निष्कर्ष वैध नहीं है, तो करेक्ट आंसर आप देके आएंगे यहाँ पर डी ऑप्शन, ऐसे होगा ये। बढ़ते हैं आगे, यहाँ पर कह रहा है कि निम्नलिखित कथन पर विचार कीजिए। कुछ लोग यूएफओ को देख के जाने का दावा करते हैं, कुछ लोग दावा करते हैं, ठीक है, कि हमने देखा है। दूसरे खगोलीय पिंडों पर जीवन की संभावना मानी जाती है, क्लियर नहीं है कि होगी ही, मानी जाती है। अंतरिक्ष यात्रा अब एक स्थापित तथ्य है, ठीक है। निम्नलिखित उपयुक्त कथनों में से कौन सा निष्कर्ष निकलेगा? यूएफओ खगोलीय पिंड है, पता है क्या आपको खगोलीय पिंड ही है? नहीं, कथन से देख के क्लियर नहीं हो रहा है। यूएफओ अन्य खगोलीय पिंडों से भेजे जाते हैं, ये भी स्थिति क्लियर नहीं है कथन को देखकर। थर्ड, अन्य खगोलीय पिंडों में रहने वाली कुछ स्पीसीज मनुष्य से अधिक बुद्धिमान हैं, ऐसा दावा है, क्लियर नहीं है। यूएफओ के बारे में कुछ भी निश्चित रूप से नहीं कहा जा सकता, हाँ ये बात सही है। तो यहाँ पर हमारे पास ऐसी कोई जानकारी नहीं है, कथन को देखकर भी जानकारी नहीं है और वैसे भी जानकारी नहीं है, तो सही आंसर जो आएगा वो आएगा डी ऑप्शन, ठीक है। बढ़ते हैं बेटा आगे, नेक्स्ट एग्जाम्पल है, क्या लिखा है, उषा कमला से तेज दौड़ती है। उषा जो है कमला से तेज दौड़ती है, प्रीति स्वाति से धीमे दौड़ती है, स्वाति कमला से धीमी दौड़ती है। स्वाति जो है वो कमला से धीमी दौड़ती है और प्रीति जो है वो स्वाति से भी धीमी दौड़ती है, प्रीति। तो सबसे धीमे कौन दौड़ती है इनमें? प्रीति दौड़ती है। देख लो कितना आसान एग्जाम्पल आया था। तो सबसे धीमे कौन दौड़ती है? प्रीति दौड़ती है। पूरी क्लास देख लो एक बार, ये बहुत आसान एग्जाम्पल था। बढ़ते हैं आगे। आपसे लिखा है बेटा छः से सात के बीच में, छः बजे से सात बजे के बीच में किसी घड़ी की मिनट की सुई घंटे की सुई से तीन मिनट आगे होगी, किस समय पर होगी? अब देखो दोनों सुइयों के मध्य कोण निकालने के लिए फॉर्मूला हुआ होता है y गुणा ग्यारह बटे दो माइनस एक्स गुणा तीस, ये फॉर्मूला होता है जहां x बजकर y मिनट हो, यानी x तो घंटों का समय है और y मिनट का समय है।
आपसे कह रहा है बेटा तीन मिनट की दूरी, तीन मिनट, एक मिनट में मिनट वाली सुई छः डिग्री का कोण बनाती है तो तीन मिनट में बनाएगी अट्ठारह डिग्री, यानी कैलकुलेशन जो चाहिए वो अट्ठारह डिग्री की कैलकुलेशन पे चाहिए। तो ठीक है, y गुणा ग्यारह बटे दो, x घंटों का समय छः से सात के बीच की बात कर रहा है, तो जो x है वो माना जाएगा छः माइनस छः गुणा तीस बराबर अट्ठारह डिग्री। ठीक है, सॉल्व कर लेते हैं। Y बराबर अट्ठारह, इसको इधर ले जाएं, छः तीन अठारह प्लस का हो जाएगा ये <coughs> और ये पलट जाएगा दो बटे ग्यारह। Y मिनट का समय निकालना है तो ये वन नाइन्टी एट आ जाएगा बेटा, दो बटे ग्यारह, ग्यारह एकम ग्यारह, ग्यारह आठ अट्ठारह, अट्ठाईस, अट्ठारह का डबल छत्तीस मिनट, y बराबर मिनट, और घंटों का समय तो मैं जानता ही हूँ छः, तो छः बज के छत्तीस मिनट पर जो है वो तीन मिनट की दूरी होगी या तीन मिनट आगे होगी, या बराबर अठारह डिग्री पूछता तो भी सॉल्व कर सकते थे। तो इस तरीके से सॉल्व करना है, पूरी क्लास देख लो एक बार। नंबर आएगा आंसर सी, सिक्सटी एट था ये। ठीक है, इसको देख लो क्या कह रहा है। आपसे कह रहा है कि A B C D E F चचेरे भाई हैं, कोई भी दो चचेरे भाई की उम्र एक ही उम्र की नहीं है, किंतु सभी का जन्मदिन एक ही माह की एक ही तारीख को पड़ता है। ओके, सबसे छोटे की उम्र सत्रह साल है, सबसे छोटे की उम्र सत्रह साल है और सबसे बड़े ई की उम्र बाईस साल है, सबसे बड़े की उम्र बाईस साल है, ई है ये। ठीक है, कितने छः थे ना ये, तो ये इक्कीस बीस उन्नीस अठारह हो गए क्या छः, तीन और तीन छः। ठीक है, आपसे कह रहा है, अब क्या कह रहा है देखो, ये कह रहा है एफ की उम्र बी और डी के बीच में है, एफ की उम्र बी और डी के बीच में आनी चाहिए, बी और डी के बीच में आनी चाहिए। ठीक है, अब एफ की उम्र बी और डी के बीच में, एफ की उम्र बी और डी के बीच में, ठीक है, बी और डी के बीच में एफ की उम्र जो है वो बी और डी के बीच में है। आगे कह रहा है, आगे कह रहा है बी और डी के बीच में है एफ की उम्र, और फिर फिर क्या कह रहा है, एफ की उम्र बी और डी के बीच में है। आगे देख लेते हैं, फिर लिखा है ए बी से उम्र में बड़ा है, ए जो है वो बी से उम्र में बड़ा है। ओके, ए जो है वो बी से पहले आना चाहिए। ठीक है, सी डी से उम्र में बड़ा है, सी जो है वो डी से उम्र में बड़ा है, तो सी जो है वो पहले आना चाहिए डी से, ये भी क्लियर हो गया। ए सी से एक वर्ष बड़ा है, ए जो है वो सी से एक वर्ष बड़ा है, तो एक काम करते हैं, यहाँ पर ए यहाँ पर सी, ठीक है, और बी और डी के बीच में एफ, बी और डी के बीच में एफ। ये क्लियर हो गई एक तो बात। दूसरी संभावना कुछ हो सकती है क्या, देख लेते हैं। बाईस, इक्कीस, बीस, उन्नीस, अठारह, सत्रह, ठीक है। ई तो फिक्स था, ई तो फिक्स था, इनकी स्थिति बदल सकती थी बेटा, और ये तो एक वर्ष बड़ा ही है, तो यहाँ पर ए, यहाँ पर सी, यहाँ पर डी, यहाँ पर एफ और यहाँ पर बी, एक ये पॉसिबिलिटी बन सकती है। अब प्रश्न क्या पूछे हमसे, एक बार देख लेते हैं। पहला प्रश्न पूछा गया है कि निम्नलिखित में से कौन सा एक संभव है। डी बीस वर्ष का है, एफ अठारह वर्ष का है, डी बीस वर्ष का है, नहीं सत्रह का है, दूसरे में डी उन्नीस का है, एफ अठारह का दोनों में है, बिल्कुल ये बात संभव है। एफ उन्नीस का है गलत, एफ बीस का है ये गलत। तो सही आंसर कौन सा आएगा, बी ऑप्शन, क्योंकि दोनों ही कंडीशन में बी वाली बात पूरी हो रही है हमारी। आगे लिखा है सभी छह भाइयों की बढ़ती उम्रों के आधार पर तर्कसंगत रूप से कितने अनुक्रम बन रहे हैं। हमारे पास में कितने संयोजन बन रहे हैं इसके, एक तो ये बन रहा है, एक ये बन रहा है, दो स्थितियां बन सकती हैं बेटा इस जानकारी को लेकर। तो करेक्ट आंसर जो आएगा वो हमारा कितना आएगा, दो आएगा। दो स्थितियां जो हैं बन सकती हैं, ये 73 और 72। बढ़ते हैं आगे। हाँ जी, आगे लिखा है कि दो पुरुष अनिल और डेविड और दो महिलाएं शबनम और रेखा एक विक्रेता समूह में हैं, ठीक है। केवल दो तमिल वासी हैं, अन्य दो मराठी वासी हैं, ठीक है। उनमें से केवल एक पुरुष एक महिला कार चला सकती है, ठीक है। तो दो पुरुष के नाम क्या है बेटा, अनिल, डेविड। महिलाओं के नाम क्या है बेटा, शबनम और रेखा, ठीक है। और यहाँ लिखा है दो तो मराठी हैं और दो तमिल वाले हैं, ठीक है। एक पुरुष एक महिला कार चला सकती है। शबनम मराठी है, शबनम कौन है बेटा, मराठी वासी है। अनिल तमिल वासी है, अनिल जो है वो तमिल वासी है, ठीक है। और रेखा और डेविड दोनों कार चला सकते हैं, रेखा और डेविड ये कार चलाने वाले हैं, ठीक है। कौन सा कथन सही है, दोनों तमिल वासी कार चला सकते हैं? नहीं बेटा, नहीं चला सकते, एक ही तमिल वासी चला सकता है। दोनों मराठी वासी कार चला सकते हैं? नहीं, एक ही चला सकता है। दोनों कार चलाने वाले मराठी वासी ही है? नहीं, गलत। कार चलाने वालों में से एक तमिल वासी है, हाँ ये स्थिति क्लियर है। तो यहाँ पर डी ऑप्शन जो है इसका करेक्ट आंसर होगा, ठीक है। पूरी क्लास देख लो एक बार, इस तरीके से हुआ है ये।
बढ़ते हैं आगे। अगला एग्जाम्पल है 76। पूरी क्लास पढ़ लो। जिन्होंने अभी तक वीडियो लाइक नहीं किया है फटाफट से वीडियो को लाइक कर दीजिए और शेयर कर दीजिए, जिससे ये वीडियो जो है आप तक पहुंचते रहेंगे हमारे। चलिए अब क्या कह रहा है, ये कह रहा है एक समतल में रेखा x रेखा y के अनुलंब है, line x is perpendicular to line y, ठीक है, लाइन जो x है वो y के परपेंडिकुलर है, ठीक है। अब कह रहा है और रेखा z के समांतर है, रेखा u, रेखा z के समांतर है, रेखा u समांतर। एक काम करते हैं, यहां ले लेता हूं z और समांतर ले लेता हूं इसके u, ठीक है। रेखा v और w दोनों अनुलंब हैं x और v के, x और v के। क्या लिखा है कि z समांतर हैं, रेखा w दोनों के अनुलंब है, ओके, परपेंडिकुलर में है w। अब कह रहा है कि रेखा x रेखा v के अनुलंब है, तो v v जो है वो यहीं कहीं आएगी, ठीक है। अब कौन सी बात सही है इस स्थिति को देखकर? पहला, z u और w समांतर हैं, z u w, z u w समांतर हैं, नहीं है। X v y समांतर हैं, x v y समांतर हैं, नहीं। Z b और u सभी w के अनुलंब हैं, z v u w के अनुलंब हैं, नहीं। और y v w समांतर हैं, y v w समांतर हैं, हाँ ये बात सही है। तो करेक्ट आंसर जो आप देके आएंगे वो कौन सा ऑप्शन देके आएंगे, डी ऑप्शन देके आएंगे, ठीक है। अब बढ़ते हैं आगे नेक्स्ट एग्जांपल की तरफ। तो बढ़ते हैं दोस्तों नेक्स्ट एग्जांपल की तरफ। यहाँ कह रहा है कि एक समाज में केवल दो प्रकार के लोग रहते हैं, एक तो योद्धा और एक कायर। मैं यहाँ योद्धा को प्लस मान लेता हूं और कायर को मान लेता हूं बेटा माइनस, ठीक है। और दो कायर हमेशा दोस्त रहते हैं, तो यहां लिख देते हैं दो कायर ये हमेशा दोस्त होंगे, ठीक है। और एक योद्धा एक कायर हमेशा दुश्मन होंगे, योद्धा और कायर एक एक ये हमेशा दोस्त हो, दुश्मन होंगे।
दुश्मन होंगे, ठीक है। योद्धा एक दूसरे से उदासीन होते हैं, मतलब दो योद्धा उदासीन है ना, उदासीन रहते हैं। आगे लिखा है कि यदि ए और बी दुश्मन है और सी और डी दोस्त हैं, ई और एफ एक दूसरे से उदासीन है, ए और ई दुश्मन नहीं है, बी और एफ दुश्मन है, तो टोटल एफ तक है। तो यहाँ A B C D E F, शुरुआत से पहली लाइन क्या लिखी है, ए और बी दुश्मन है, दुश्मन मतलब एक कायर एक दोस्त। अब ये प्लस भी हो सकता है माइनस भी हो सकता है, अभी मैं दोनों लिख देता हूँ, बाद में स्थिति क्लियर होगी कि नहीं होगी वो देख लेते हैं हम, ठीक है। प्लस योद्धा है और कायर दुश्मन है, ये मान रहे हैं अपन। सी और डी दोस्त है और दो कायर दोस्त होते हैं तो ये माइनस आएगा बेटा। ए और ई एक दूसरे के उदासीन है, उदासीन योद्धा उदासीन रहते हैं, तो प्लस ए और ई एक दूसरे के, ई और एफ एक दूसरे के उदासीन है। ए और ई, ए और ई दुश्मन है, ए और बी दुश्मन है, ये तो ले लिया। ए और ई दुश्मन नहीं है, दुश्मन नहीं है तो दोस्त है, और दो कायर दोस्त होते हैं। ए और ई दुश्मन है, ए और ई दुश्मन है, बी और एफ दुश्मन है, अच्छा बी और एफ दुश्मन है, ए और ई दुश्मन नहीं है, इसको बाद में लेते हैं। बी और एफ दुश्मन है, बी और एफ दुश्मन है, बी और एफ दुश्मन कब हो सकते हैं, जब ये प्लस है, इसको क्या करोगे माइनस, जब ये दुश्मन वाली कंडीशन पूरी होगी और ये माइनस है तो फिर ये एक ही कंडीशन क्लियर हो जाएगी, ये प्लस है, ठीक है। अब ए और ई दुश्मन नहीं है, ए और ई दुश्मन नहीं है, एक तो ए और ई दुश्मन नहीं है, दुश्मन नहीं है तो फिर ये दोस्त भी हो सकते हैं उदासीन भी हो सकते हैं, तो फिलहाल उदासीन है ये, ठीक है। तो आगे कह रहा है कि कौन सी बात सही है। पहला, बी सी एफ कायर हैं, बी सी एफ कायर हैं, ये पहली बात तो गलत है। ए ई एफ योद्धा हैं, ए ई ए ई एफ योद्धा है, ये बात सही आ रही है। बी ई एक ही कोटि के हैं, बी और ई एक ही कोटि के नहीं। ए और एफ विभिन्न भिन्न भिन्न कोटियों से हैं, नहीं एक ही कोटि के हैं। तो करेक्ट आंसर जो आएगा वो ज़्यादा सही जो आएगा वो बी ऑप्शन आएगा। इस तरीके से होगा, पूरी क्लास देख लीजिए। ये था 78। तो आज दोस्तों यही इजाज़त चाहते हैं। ये हम अपना पेपर था 2015 का, ये कंप्लीट हो चुका है। 2014, 13, 12 और 11 बहुत जल्दी सीरीज में लेके आ रहा हूँ, बने रहिएगा मेरे साथ में। जय हिंद, जय भारत, राम राम साहब।